चलिए देर आए दुरुस्त आए मैं तो यही मानती हूँ कि प्रजातंत्र का हनन हो रहा है सम्विधान का चीरहरन हो रहा है उस पे जो जो लोग इस बात पे चुप रहेंगे मैं मानती हूँ कि यह आने वाले समय में प्रजातंत्र के लिए हानिकारक होगा आप विपक्ष के नेताओं पे जासूसी करते हैं, आप जनलिस्ट पे जासूसी करते हैं, जो आप से सवाल जवाब करते हैं, आप जुडिशल अथॉरिटीज पे जासूसी करते हैं, आप इंडस्ट्रिलिस्ट पे करते हैं, आप अक्टिविस्ट पे करते हैं, कौन सा ऐसा प जिस तरीके से जिस भाशा का ये इस्तिमाल कर रहे हैं, महाराश्टरा की जनता जानती है कि शिवसेना का और शिवसेना भवन का क्या महत्वा है उनकी जिन्दगी में, हमारे लिए वो मंदर समान एक जगा है और उसके बारे में इस तरीके की भाशा का इस्तिमाल करना उनकी मानसिकता, भारतिय जनता पार्टी की मानसिकता और साथ ह साथ, हाडे हुए लोगों की हताशा बयां करता है. Opposition Party from Lok Sabha and Raj Raja Sabha to meet tomorrow in Delhi to discuss strategy for monsoon session. Rahul Gandhi to attend the meet. I think it is extremely important that opposition has spoken in one cohesive voice on issues that matter to the people of this country. And it becomes important that as we go along, we hold the government accountable and do not give government any kind of leeway to run away from the accountability, responsibility, and ensuring transparency. in the welfare of the people of this country. क्या कहना चाहेंगे कल सभग की जो पार्टी के मेंबर्स हैं, उनके मुलाकात हैं, किस तरह के से लेती हैं? मैं इसको एक positive movement ही देखती हूँ, क्योंकि देश में अगर सतापक्ष को जिमिदारी दी है, विपक्ष को भी जिमिदारी दी है, कि जनता की आवाज उठाते रहें, उन मुद्दों पे उठाएं, जिससे जनता जुड़ी है, पेट्रोल प्राइस राइस का हो, अनिम्प्लॉइमेंट का हो, एकॉनमी का हो, किसानों के अधिकार का हो.